नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत सूचना आयोग में ही हो रहे भ्रष्टाचार का खुलासा किस प्रकार करेंगे, इसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आप लोग अवश्य इसे बिना स्किप किए हुए देखें। जो पहली बार इस चैनल से जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन शीघ्र आप लोगों के पास पहुंचे और आप लोग इसका लाभ अवश्य ले सकें तथा इसे इतना शेयर करें जिससे हर भारतीय को भी इसकी जानकारी हो सके कि राज्य सूचना आयोग भी rti के अंदर ही है और वहाँ हो रहे भ्रष्टाचार की खुलासा भी rti के तहत ही की जा सकती है तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए आज हम लोग जानेंगे बिहार राज्य सूचना आयोग या किसी भी राज्य के सूचना आयोग या केंद्र सूचना आयोग में किस प्रकार rti लगाकर आप लोग वहाँ हो रहे गड़बड़ी, हो रहे भ्रष्टाचार, हो रहे पक्षपात का खुलासा कर सकते हैं। चलिए आप लोग इस वीडियो को लगातार बिना स्किप किए हुए अवश्य देखें। मैं बिहार राज्य से संबंधित बिहार राज्य सूचना आयोग सूचना भवन पटना में एक rti लगा रहा हूं अपनी मां के नाम से, वो भी निःशुल्क। किस प्रकार rti लगाएंगे इसकी भी जानकारी मिल जाएगी। आप लोग इसे अवश्य देखते रहेंगे बिना स्किप किए हुए। तो ये फॉर्मेट है प्रपत्र को का। आप लोगों के पास यह फॉर्म यदि उपलब्ध न हो तो आप इसे टाइप कराकर इसी तरह भी भर सकते हैं या सादे कागज़ पर आप एक आवेदन भी लिख सकते हैं। तो लोक सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, बिहार राज्य सूचना आयोग, सूचना भवन, पटना पटना। अपने अपने राज्य के सूचना आयोग का यहाँ पता देंगे, अपना नाम लिखेंगे, अपना पूरा पता लिखेंगे। मैं सूचना आयोग से ही rti 2005 के तहत सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 का पालन सूचना आयोग में ही किस प्रकार किया जाता है, इससे संबंधित सूचना मांगने का प्रयास कर रहा हूं। आप लोग भी अपने अपने राज्य सूचना आयोग से भी सूचना अवश्य मांगें। पहला मैं मांगना चाहता हूं कि दिनांक 1/1/2022 से 30/6/2022 तक आप लोग जिस भी तिथि के बीच आप लोग सूचना मांगना चाहते हैं वो तिथि लिखेंगे। सूचना आयोग में कितने वाद का निष्पादन किया गया, यह हमारा पहला सूचना मांगने का प्रयास है। दूसरा है वाद के निष्पादन में कितने लोग सूचना पदाधिकारी द्वारा विलंब से सूचनाएं प्रदान करती हुई प्रतीत हुई।
मैं मांग रहा हूँ कि इस बीच कितने वाद का निष्पादन किया गया और कितने वाद में पीआईओ द्वारा विलंब से सूचना प्रदान करती हुई प्रतीत हुई सूचना आयोग को। तीसरा, मैंने मांग रहा हूँ वाद के निष्पादन के पश्चात कितने दोषी लोक सूचना पदाधिकारियों पर धारा बीस एक के दोषी पीआईओ पर आर्थिक दंड लगा। जब भी सूचना देने में देरी होती है या विलंब किया जाता है तो उस पर सूचना आयोग को अधिकार है कि बीस एक के तहत अधिकतम पच्चीस हज़ार रुपये तक का आर्थिक दंड लगा सकता है। लेकिन लगाया जाता है या नहीं जाता है, इसकी ही जानकारी मैंने इसमें मांगी है। वो कितने दोषी पर धारा बीस दो के तहत अनुशासनिक कार्रवाई की अनुशंसा की गई है। जब लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा अपने कर्तव्यों का पालन ससमय नहीं किया जाता है और उससे संबंधित कोई गड़बड़ी भ्रष्टाचार का उजागर होता है तो सूचना आयोग को यह अधिकार है कि वह आरटीआई 2005 के तहत बीस दो, धारा बीस दो के तहत विभाग को अनुशासनिक कार्रवाई की अनुशंसा कर दी जाती है, लेकिन अधिकांश में नहीं की जाती है। इसलिए मैंने यहाँ जानने का प्रयास किया है कि बिहार राज्य सूचना आयोग द्वारा कितने दोषी पीआईओ पर अनुशासनिक कार्रवाई की अनुशंसा की गई है। चौथा, मैंने सूचना मांगने का प्रयास किया है कितने दोषी पीआईओ द्वारा आर्थिक दंड भुगतान किया गया है, क्योंकि मुझे कई आवेदक से सूचना मिली कि सर आयोग में दोषी पर आर्थिक दंड लगाया गया है, लेकिन दोषी पीआईओ द्वारा आर्थिक दंड का भुगतान नहीं किया जाता है या विलंब से उस प्रक्रिया में बहुत विलंब हो जाती है और इसकी सूचना भी पीआईओ द्वारा या अन्य किसी पदाधिकारी द्वारा आवेदक को नहीं दी जाती है। इसलिए मैं आज आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से यह जानकारी देना चाहता हूँ कि किसी भी राज्य सूचना आयोग या केंद्रीय सूचना आयोग में भी आप आरटीआई का प्रयोग कर सकते हैं निसंकोच, और वहाँ हो रहे गड़बड़ी या वहाँ हो रहे किसी प्रकार का पक्षपात का भी उजागर आप आरटीआई के ही माध्यम से कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम लोग किस प्रकार निःशुल्क सूचना ले सकते हैं, तो इसका एक आधार है जो बीपीएल परिवार वाले हैं, गरीबी रेखा से नीचे परिवार वाले हैं, वो अपने राशन कार्ड की छाया प्रति लगा दे देंगे और अपना राशन कार्ड संख्या अवश्य लिख देंगे। जो भी गरीबी रेखा से नीचे वाले हैं वो किसी भी कार्यालय से निःशुल्क सूचना ले सकते हैं। यह हमारे rti एक्ट के तहत है, इसलिए निःशुल्क सूचना लेने का भी अधिकार गरीबी रेखा से नीचे वाले परिवार के सदस्य को है। इसलिए मैंने यहाँ अपना राशन कार्ड संख्या लगवा दिया है। यहाँ हस्ताक्षर कर देंगे, मोबाइल नंबर देंगे, अपना पूरा पता लिखेंगे। यहाँ स्थान, जिस स्थान से हम लोग सूचना मांगते हैं, जिस भी जिला से संबंधित है उस ज़िले का नाम लिख दे देंगे, अपना डेट दे देंगे। जो भी आप यह करेंगे उसमें हम लोगों को भी बहुत सहयोग मिलेगा। आप लोग अवश्य इसका लाभ लें तथा इसे अधिक से अधिक शेयर करें तथा राज्य सूचना आयोग में भी हो रहे भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाई जा सकती है। जय हिंद।